और इस वक्त की बड़ी ख़वर आमादी पार्टी के सांसा संजे सिंग को सुप्रीम कोट से जमानत मिल गई है जमानत मिलने के बाद एडी ने जमानत का विरोध नहीं किया था जेल से बाहर सब संजे सिंग आएंगे संजे सिंग करीब 6 मैने से जेल में बंध है अक्टूबर के महिने में गिरिफतारी हुई थी चार अक्टूबर को गिरिफतारी हुई थी संजे सिंग की जब एडी ने उन्हें समन भेज कर पुछताज के लिए बुलाया था जिसके बाद उनके घर पर रेट पड़ी थी और आकिरकार संजे सिंग को गिरिफतार किया गया तो उस पर E.D. ने विरोध नहीं किया, जिसके इतमद्दे नजर सुप्रीम कोट ने संजय सिंग को बरी कर दिया है, जमानत दे दी है, इस मामले में जमानत दे दी है और E.D. ने इस जमानत का विरोध नहीं किया था, तो इस वक्त की ये सबसे बड़ी खबर है, कि जहां एक तरफ पार्टी के मुख्या आर्विन के जिवाल तिहार जेल में बंद है, शराग घोडाना मामले में, वहीं संजय सिंग को कोट दे जमानत मिल गई है, सुप्रीम कोट ने जमानत दे दी थी और पिछली सुनवाई में संजय सिंग के लिए पेश हुए थे हैं उन 19 जुलाई 2023 को अप्रूबर वने दिनेश अरोडा के बयान में पहली बार संजय सिंग का नाम सामने आया था और यहां तक की 164 के बयान में भी संजय सिंग का नाम था, जिसके बाद करीब 6 मैने से संजय सिंग जेल में बंद थे, तिहार जेल में बंद थे और आखिरकार E.D. ने बड़ी बात है कि विरोध नहीं किया है, इसे जमानत का, क्योंकि E.D. से सवाल पूछा गया था, सुप्रीम कोट की ओर से जज़ थे उन्होंने पूछा था, क्या संजय सिंह को अभी जेल में रखने की ज़रूरत है, जिस पर सुप्रीम कोट में E.D. की ओर से सबा सांसद है, साती बड़े नेता है, आमादमी पार्टी के, अर्विंद केजवाल के करीब भी है, उन्हें जमानत मिल गई है, और जमानत मिलने के बाद, अब देखना होगा कि आखिरकार उनका क्या बयान आता है, क्योंकि पार्टी में इस वक्त एक्राइसिस चल रही है, जो मुक्या है, इस वक्त जेल में है, इसके अलावा मनिश सिसो दिया, जो दूसरे बड़े नेता थे, डिप्टी सेम थे, वो भी इस वक्त जेल में है, सतिंदर जैन जेल में है, और अब देखना होगा कि संजे सिंग बाहर निकल कर किस तरह से, अपने इस पुरे मामले को, इस मुद्दे को किस तरह से वो जनता के सामने लेकर जाते हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि एक जमानत जो मिली है, जमानत के दौरान संजे सिंग से, के जो संजे सिंग के बारे में पूछा गया, E.D. से और ये पूछा गया, कि आखिर क्या अब जमानत की, इन्हें क्य ये